Hello guys, welcome back to my YouTube channel tech biker. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होगा, बिल्कुल सेफ होगे। आज हमारे पास दो काफ़ी सुंदर सी बाइकें और दोनों एकदम कंपेटेबल बाइकें हैं। एक है हमारी MT-15, दूसरी है हमारी Pulsar ns200। और सबसे खास बात, दोनों BS7 वाले मॉडल हैं, दोनों में E20 आता है। तो हमने सोचा दोनों का Comparison करते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सी बाइक आपके लिए ज़्यादा अच्छी रहेगी, कौन सी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी रहेगी। अब बिना किसी देरी के कैमरे के पीछे चलता हूँ और प्रॉपर रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले भाई फ्रंट से लुक देख लो, दोनों ही काफ़ी सुंदर हैं। एक तो भाई हमारी कह सकते हो लेजेंडरी बाइक है, काफ़ी टाइम से आ रही है, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इसको प्यार दिया है। दूसरी थोड़ी जल्दी आई है, मतलब इतनी भी जल्दी नहीं है, टाइम हो चुका है, लेकिन भाई इसको कहते हैं पॉकेट रॉकेट। 155 सीसी की बाइक है, उसके बाद जो पावर है ना, इसका जो हेड है एकदम मॉन्स्टर वाला लगता है। देखो कितना ज़्यादा प्यारा है। अभी मीटर को ऑफ करते हैं, मतलब इसको बंद करते हैं। अब देखो भाई, ऑनेस्टली बताऊँ, आगे से इतनी ज़्यादा प्यारी लगती है ना, एकदम यूनिक लगती है। और ये तो भाई अप, अपने वही पुराने लुक को अभी भी लेके चली आ रही है। बट एक शिकायत है बजाज से, इतनी अच्छी बाइक है ना, अगर एलईडी यहाँ पे दे देते तो भाई मज़ा आ जाता एकदम, थोड़ा सा रात में चलाने का मज़ा डबल हो जाता। और दोनों में एक चीज़ नोटिस करो, नंबर प्लेट एकदम नीचे लगी है, हेड के नीचे, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को मिलेगा, छोटा सा प्रोजेक्टर है, और ये आपकी यहाँ पे DRL मिल जाती हैं। अब आते हैं इसमें, इसमें नॉर्मल हेलोजन वाला बल्ब देखने को मिलेगा येलो कलर का, और ये इसके DRL हैं जो काफ़ी अच्छे लगते हैं। हेड इसका देखो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड है, इसका एकदम यूनिक है, मॉन्स्टर टाइप का लगता है, जैसे आपका ट्रांसफार्मर मूवी से कॉपी किया गया हो। और NS में आपको एक अपडेट देखने को मिल चुका है, ये आप पहले नोटिस करो, अपसाइड डाउन। और हमारी MT में भी अपसाइड डाउन आता है, लेकिन MT का जो अपसाइड डाउन है ना, वो थोड़ा सा ज़्यादा सुंदर लगता है गोल्डन सस्पेंशन की वजह से। अब बजाज ने ये गोल्डन क्यों नहीं दिया, अब ये तो भाई बजाज ही बता सकता है। उसके बाद आते हैं टायर्स पे, जो आपको MT में टायर मिलेगा ना, 100 80 17 का मिलेगा, और 282 mm की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। बाइबरी के कैलिपर्स लगे हुए हैं। और भाई ये जो पूरा वायर वगैरह गया है ना, वो बड़ा नीट एंड क्लीन और मोटा मोटा सा है, ये चीज़ आप लोग चेक करो। उसके बाद दूसरी साइड चलते हैं, हमारी NS में, इसमें भी 100 80 17 का टायर देखने को मिलेगा, लेकिन जो इसकी डिस्प्ले का साइज़ है ना, वो है 300 mm, और ग्रेमिका के कैलिपर्स हैं। और भाई ये देखो, इसका जो ये वायर है ना, जो ब्रेक वाली लाइन है, इसका देखो ये थोड़ी सी पतली है, बट MT की ये चीज़ नोटिस करो आप लोग, तो ये चीज़ की मोटी है, तो भाई थोड़ा सा ब्रेकिंग में भी आ जाता है फ़र्क। इसमें भी आपको लिक्विड कूलिंग मिलेगा और इसमें भी आपको लिक्विड कूलिंग देखने को मिल जाएगा। इसमें देखो यहाँ पे आपका कूलेंट पड़ता है, और इसका कूलेंट थोड़ा सा नीचे, वो देखो नीचे दे रखा है कूलेंट। उसके बाद आते हैं साइड में, दोनों ही बाइकें डुअल चैनल एबीएस के साथ आती हैं। एमटी में डुअल चैनल एबीएस का अपडेट हुआ है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि एमटी में आपको डुअल चैनल आता है। और एमटी में दो मॉडल आते हैं, एक नॉर्मल वाला, ये भी बेस मॉडल है, इसमें एलईडी इंडिकेटर नहीं आते हैं। और एक चीज़, हाँ, एलईडी इंडिकेटर ना इसमें आते हैं ना इसमें आते हैं, दोनों में हेलोजन वाले आते हैं। तो भाई कंपनी दे सकती थी मुझे लगता है एलईडी इंडिकेटर, बट नहीं दिया तो भाई <laughs> कोई बात नहीं। अब आते हैं मेन चीज़ पे भाई, जो एमटी की जान है और एनएस की भी जान है, इंजन। आपको एमटी में 155 सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा, जो कि आपकी पावर देता है 18.45 पीएस की और 14.1 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और बात करें हमारी लेजेंडरी NS 200 की, इसमें आपको 24.5 पीएस की पावर और अप्रॉक्स 18.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। तो वैसे फिगर वाइज बात करें तो भाई आपको क्लियरली पता चल चुका होगा कि एनएस आपको थोड़ी सी ज़्यादा पावरफुल लगेगी ऑन पेपर, बट जब हम दोनों का ड्रैग स्टार्ट करेंगे, टॉप एंड टेस्ट करेंगे ना, तब अच्छे से क्लियर होगा कि भागने में कौन सी अच्छी है। क्योंकि कभी-कभी जो पेपर पे लिखा होता है ज़रूरी नहीं है कि वही सही हो, जब प्रैक्टिकलिटी आती है, जब रियल में चलाते हैं ना, तब पता चलता है। तो वेट करो, जल्दी ड्रैग रेस करेंगे इन दोनों ही बाइकों का, और दोनों ही एकदम नई बाइकें हैं, BS7 है। एक बार आपको वो भी चेक करा दूँ, ये देखो E20 और हमारी NS 200 भी E20 है, और दोनों ही बहुत कम चली हुई हैं। उसके बाद आते हैं साइड में, 6 स्पीड का गियर बॉक्स आपको MT में देखने को मिल जाएगा, NS में भी आपको 6 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा। और जो MT का ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 170 mm और हमारी NS का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 168 mm। तो थोड़ा सा MT से इसका ग्राउंड क्लियरेंस कम है, लेकिन इतना कोई मैटर नहीं करता। NS में एक चीज़ और आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी, NS में आपको सेंटर स्टैंड मिलता है, लेकिन MT में आपको सेंटर स्टैंड नहीं मिलता। देखो इसका वैल्यू कब पता चलेगी, जब आपको चैन क्लीन करनी होगी या तो बाइक आपकी पंचर हो जाएगी। उसके बाद आते हैं फ्यूल टैंक कैपेसिटी पे भाई, जो काफ़ी मैटर कर सकती है। MT में आपको 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है, लेकिन हमारी जो NS है इसमें 12 लीटर के आसपास की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। उसके बाद आते हैं हैंडल पे, इसमें नॉर्मल स्ट्रेट वाला हैंडल दे रखा है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और NS में आपको क्लिप ऑन हैंडल बार देखने को मिल जाते हैं, जो दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, चलाने में भी काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस देते हैं और लुक तो इंक्रीज़ करते ही हैं। और दोनों की बात करूं कंफर्टेबल कौन सी है, तो भाई ऑनेस्टली बताऊं मुझे कहीं ना कहीं NS थोड़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगती है। अब आपकी अलग पसंद हो सकती है भाई, सबका होता है ना कि हाथ सेट होते हैं, तो हल्की सी मुझे NS ज़्यादा कंफर्टेबल लगती है, क्योंकि इसके क्लिप ऑन ना काफ़ी ऊपर है, वो चीज़ आप नोटिस करो कि उठे हुए हैं। उसके बाद आपको मीटर दिखा देता हूँ। नॉर्मल जो भाई जब ये लॉन्च हुई थी 10 साल पहले, तब जो मीटर आता था वही आता है, बस छोटे मोटे चेंजेस कर दिए हैं कंपनी, जैसे gear positioning indicator, actual fuel economy, ये सब बताता है।
और एक चीज़ जो मिसिंग लगती है, यहाँ पे लाइट ऑन ऑफ का स्विच नहीं है, बाकी सब स्विच दे रखे हैं, हैजार्ड इसमें नहीं आता है, बट लाइट ऑन ऑफ का स्विच देना चाहिए भाई, बैटरी सेव करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अब आते हैं अपनी एम टी पे। इसमें आप नोटिस करो, इसमें भी लाइट ऑन ऑफ का स्विच नहीं दे रखा है, बाकी तो जितने काम भर की चीज़ें हैं वो सब मिलती हैं। आते हैं मीटर पे, इसमें आपको गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर और काम भर की थोड़ी बहुत जो चीज़ें हैं वो मिल जाती हैं। तो मीटर वाइज बात करें तो इसमें एक का चीज़ें ज़्यादा है, जैसे फ्यूल इकोनॉमी वाला बताता है, तो ये देखो ऑनेस्टली उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। अब आते हैं थोड़ा सा पीछे, एम टी की आप लोग सीट चेक करो, इसकी सीट एकदम छोटी सी है और इसकी सीट देखो बड़ी है उससे। तो एक चीज़ का फ़ायदा है कि अगर आप फैमिली के लिए ले रहे हो तो एम टी कहीं ना कहीं एन एस से थोड़ी सी पीछे रह जाती है, क्योंकि सीट छोटी है और हमारी एन एस की सीट ऑनेस्टली बताऊं भाई बड़ी है। तो अगर आप पीछे देखो, अगर बॉयज़ को भी बैठाओगे ना तो कोई भी लड़का होगा तो वो एन एस में ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा एम टी के मुकाबले, क्योंकि बहुत छोटी सी सीट है। एम टी बस मान के चलो थोड़ा सा स्कूल गोइंग वालों के लिए बनी है, और वो कह सकते हैं कॉलेज गोइंग वाले या फिर फैमिली पर्पज़ के लिए आप एक बार एन एस को यूज़ कर सकते हो, लेकिन एम टी को थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, ऐसा नहीं कि यूज़ नहीं कर सकते हो। उसके बाद एम टी में भी आपको मोनोशॉक देखने को मिल जाएगा, एन एस में भी आता है, लेकिन एन एस में एक चीज़ नोटिस करो, ये नाइट्रॉक्स वाले आते हैं और हमारी एम टी में केवल नॉर्मल वाले आते हैं। इसमें आपको साइड में एग्जॉस्ट देखने को मिल जाएगा, उसमें अंडर वैली एग्जॉस्ट देखने को मिलता है। जो एम टी का पीछे वाला डिस्प्ले है ना, ये 220 एम एम का है, निसिन के कैलिपर्स हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि निसिन के कैलिपर्स आते हैं। और पीछे वाला जो टायर है ये आपको रेडियल टायर मिल जाता है 140 सेक्शन का, तो ये भाई काफ़ी अच्छी चीज़ है। और बात करें हमारी एन एस में, एन एस में आपको जो पीछे वाली डिस्प्ले है ना ये मिलती है 230 एम एम की, और जो टायर सेक्शन है वो है 130 का, तो थोड़ा सा ये कह सकते हो थोड़ा सा पतला है, 140 दे देना चाहिए था कंपनी को। उसके बाद पीछे से एक बार लुक चेक कर लो, ये अपने लेजेंडरी लुक को फॉलो करती है, जैसे 220 में आता था उसी टाइप का आता है। यहाँ पे आपको ग्रैब रेल्स मिल जाते हैं काफ़ी अच्छे से, और इसमें एलईडी आता है, थोड़ा सा ये बड़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है। नॉर्मल इंडिकेटर्स में भी देखने को मिलते हैं और इसमें भी नॉर्मल ही देखने को मिल जाते हैं। अब आते हैं राइडिंग सीट हाइट पे। जो राइडर की सीट हाइट है एमटी में आपको मिलेगी 810 mm की, लेकिन हमारे एनएस में 808 mm की। तो ऑलमोस्ट अगर देखोगे तो दोनों सेम ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी चलाने में। और चला के एक बार टेस्ट ड्राइव ले लेना आप लोग, तो और अच्छे से आइडिया मिल जाएगा। तो मुझे लगता है मेन मेन जितनी चीज़ें कवर करनी थी वो मैंने कर दी। कुछ भी अगर छूट हो तो कमेंट करना। और अब आते हैं मेन चीज़ पे भाई, जो आप लोग सुनना चाहते हो वो है बाइक का साउंड, वो कैसे हम छोड़ सकते हैं। तो बिना किसी देरी के बाइक का आपको साउंड चेक कराता हूँ। सो जल्दी से एनएस को स्टार्ट करते हैं और साउंड चेक कराता हूँ आप लोगों को मैं। अभी बिना रैप के इंजन का साउंड सुनो और अब एग्जॉस्ट का साउंड सुनो। अब इसको थोड़ा सा रैप करते हैं।
तो भाई एक चीज़ तो है, इसका साउंड काफ़ी अच्छा है, लाउड साउंड है। और अब अपनी MT को स्टार्ट करते हैं। MT भी गियर में होगी। एक चीज़ नोटिस करो, इसमें नॉर्मल वाला आता है मीटर, बट अगर जैसे इसको चाबी ऑन करोगे ना तो आपको ब्लूटूथ वगैरह वाला सब दिखाता है। टॉप मॉडल में आता है ब्लूटूथ। तो मुझे लग रहा है वैसे ही उठा के छाप दिया इन्होंने, बस चीज़ें हटा दी हैं। बिना रेव किए साउंड सुनो इंजन का और एग्जॉस्ट का। अभी हाथ लगाओ तो ऐसे दुक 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 आता है, हाथ हटाओ तो फिर थोड़ा सा कम हो जाता है। अब इसको रेव करते हैं तो ऑनेस्टली बताऊं तो MT का भी साउंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, दोनों का सिमिलर है, 19-20 का डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। सो ओवरऑल सब कुछ मैंने डिटेल में बता दिया है, दोनों ही बाइकें काफ़ी अच्छी हैं। एक बार आपको सीटिंग की सीट की कुशनिंग चेक करा दूं, इसकी कुशनिंग आप चेक करो और यहाँ भी चेक कर लो। एक बार NS पे चलते हैं तो ये देखो, कहीं ना कहीं एक चीज़ है कि NS जो सीट भी अच्छी है और कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी है, और एक चीज़ टैंक पैड भी मिल जाता है साथ में, और इसमें टैंक पैड नहीं मिलता, दोनों में FI आता है, ये तो आप सभी को पता है, तो इसमें मैं डिटेल में इसलिए नहीं गया। सो अब जल्दी से कैमरे के सामने आते हैं और बताते हैं कौन सी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, कौन सी आपको लेनी चाहिए। सो भाई देखो, मेन मुद्दा ये है कि आपको कौन सी लेनी चाहिए। एक तो देखो आपको MT में वेट का एडवांटेज होगा। MT का जो वेट है BS7 वाली का वो है 147 kg, but हमारी जो Pulsar NS200 है ये थोड़ा सा हैवी बाइक है, इसका जो वेट है 158 kg है, बट पावर ज़्यादा है, वेट भी ज़्यादा है। MT में पावर कम है, वेट भी कम है, तो कहीं ना कहीं घूम फिर के एक बराबर आ जाती हैं। उसके बाद आते हैं Price पे। MT का जो बेस मॉडल है ना वो है 2,01,000 का डिस्काउंट के साथ, और हमारी NS 200 BS7 वाली जो है इसका जो ऑन रोड Price है अप्रॉक्स 1,84,000 है। अब देखो आपके स्टेट सिटी में थोड़ा सा Price ऊपर नीचे हो सकता है, बट मोटा मोटा मान के चलो इसी के आसपास होगा। सो आपको लेनी कौन सी चाहिए भाई? देखो NS में क्या फ़ायदा है, आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी ज़्यादा मिल जाएगी, उसके साथ ही आपको सर्विस कॉस्ट भी कम देखने को मिलेगी, उसके बाद आपको सिटिंग पोजीशन फैमिली के लिए अगर बाइक चाहिए तो वो इसमें अच्छा मिल जाएगा, और पावर तो भाई जब ड्रैग करेंगे तभी पता चलेगा, बट और सस्ती भी है, अच्छा खासा पैसा भी बचा सकते हो। MT में क्या फ़ायदा है, 155 सीसी की है, पावर भी आपको अच्छी देगी, लाइट वेट है, उसके साथ इसमें क्या खूबी है ना कि अगर आप इसको आराम से चलाओगे तो ये आपको Mileage भी अच्छा देगी, और अगर आप इसका टॉप मॉडल लेते हो तो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाएगा, जो कि नॉर्मल वाले से केवल 4000 महंगा है। ब्लूटूथ आता है, LED इंडिकेटर आते हैं, और आराम से चलाओगे तो Mileage ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। तो कुछ खासियत इसमें है, कुछ खासियत इसमें है, और सबसे बड़ी जो खासियत है ना इसमें, थोड़ा सा आपको ये रिच फील देगी। Rich feel in the sense क्या होगा, कॉमन नहीं होगी। अब एनएस के क्या, एनएस के साथ दिक्कत पता है कहाँ पे आती है, 160 डिट्टो सेम लगती है, 125 चलो थोड़ी सी अलग आती है, लेकिन एमटी में केवल यही आती है। तो भाई कभी-कभी इंसान इतना पैसा खर्च करता है ना, तो इन सब छोटी-छोटी चीज़ों पे भी सोचता है कि भाई मैं इतना ज़्यादा पैसा लगा रहा हूँ तो चीज़ कॉमन तो नहीं है। कुछ लोग ये सोचते हैं, और जिनको वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट चाहिए तो भाई आंख बंद करके बिना सोचे समझे आप एनएस उठा सकते हो, क्योंकि काफ़ी अच्छी बाइक है, काफ़ी टाइम से चली आ रही है और थोड़ा सा रिच फील और कुछ चीज़ें आपको जो मैंने बताई वो चाहिए तो आप एमटी ले सकते हो। दोनों ही बाइकें बेहतरीन हैं, मुझे दोनों ही काफ़ी ज़्यादा पसंद है। सो आई होप आप वीडियो से अच्छे से समझ चुके होंगे, मेन मोटिव बताने का भी समझ चुके होंगे कि आपको कौन सी लेनी चाहिए। सो, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो पे लाइक करना, कमेंट करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, keep loving and keep supporting.